अपने जीवन में सुख और गुणों की अभिवद्दी के लिए नीती के विश्यों का शवन करें नीती का आरम में सिखाते हैं कि अगर अर्थसास्त्र ना पढ़ा हो तो विक्ति को अर्थसास्त्र पढ़ लेना चाहिए और अर्थसास्त्र की दो परिवाशें बड़ी महत्पून है ऐसी दो परिवाशें अर्थसास्त्र की जो सारे अर्थसास्त्रों का सार है ये अपन सबने सुनी होगी लेकिन ये जीवन में अप्लाई करना बहुत इंपोर्टेंट है ये दोनों जो मैं बोलने जा रहा हूँ आपको ये सूत्र ये जीवन में अप्लाई करना बहुत कटिन है होता ये कि हम जब अपने रास्ते पर जाते हैं यह हम सोच लेते हैं कि हमको अपने लक्ष बनाना और हमको इस लक्ष पर चलना है कहीं न कहीं से बाहरी बाध आएं आपके लक्ष से आपको कहीं और छोड़ाती हैं कभी मन कभी दूसरों के शब्द और कभी परसितियां अर्थ सास्त्र की दो विशेज बाते हैं दो विशेज बाते हैं पहला आए जादा और व्याये कम आए जादा और व्याये कम जितना कमा सकते हो कमाओ लेकिन जो व्याय हो, खर्चा हो भोग बहुत लिमिटेड हो 100 कमाते हो तो 20 का खर्चा हो अगर तुमने 100 कमा करके 90 का खर्चा किया है तुमारी गाड़ी डूबेगी आये ज्यादा और व्याय कमा कर तुमारी आये व्याय बराबर चल रही है इसका मतलब निश्चित है कि आप fail होगे Nobody can help you for your success निश्चित बात है आए ज्यादा और व्याए कम अगर आपने 100 रुपे कमाएं और आप लगबग 90-90 रुपे खर्च करते हो 20 बचते हैं इसका यह मतलब निश्चित है कि आप एक दिन बहुत लंबे घड़े में जाओगे आए ज्यादा और व्याए कम और दूसरी बात जो चीजें उप्योगी हो उप्योगी चीजों के लिए 5 रुपे के 500 रुपे भी देना जो चीजें उप्योगी हो उन उपयोगी चीजों के लिए पांच रुपे की चीज के लिए पांसो भी देना और चीज उन उपयोगी ना हो तो पांसो की भी चीज पांच रुपे में मत लेना अगर उपयोगी ना हो तो मत लेना यह अर्थसास्त्र है जो लोग अर्थ सास्तर पर जीवन जीते हैं और जिन्होंने अर्थ सास्तर के अनुसार जीवन जीया है निशित मानना वो कभी गड़े में नहीं जाते जो लोग या चीजें आपके लिए उपयोगी ना हो उनकी अपेक्षा ना करें जो लोग या चीज़ें आपके लिए उप्योगी ना हो उनकी अपेक्षा ना करें और जो लोग या चीज़ें आपके लिए उप्योगी हो उनकी उपेक्षा ना करें Neglection and Attraction दो चीज़े कह रहा हूं मैं अपसे एक Neglection और एकAttraction अक्सर देखा जाता है दुनिया में जब कोई बाहर गुमने जाता है तो जो बच्चों की हरकते होती हो बड़े भी करने लगते हैं चलो यह भी खरीद लो अब यहां तक आए हैं तो यह भी ले लो अगर घर से आप सब्जी लेने निकले हो और आपको पता है कि अभी सब्जी की इतनी आवशकता नहीं है कितने ही सच्चे टमाटर मिलें दसके लो लेके मत आ जाना वो गाये के ही काम आएंगे अध्वा तुम कोई टमाटर टमाटर खाके देन निकालना पड़ेगा यह मैं बहुत चोटी सी बात कर रहा हूँ इसी को विस्तार करके आप समझना जो आवशक चीजे हैं बस वही लेना जो अनावशक हो उसको अपने जीवन मत जोड़ना यह एकनॉमिक्स है अब वो लोग हो चाहे चीजे हो चाहे वक्त हो कुछ भी मिले आपको आप अनावश चीजों को जोड़ना नहीं जो आपकी काम का हो उसे कभी छोड़ना नहीं बहले उसके लड़ना पड़े जगणना पड़े रोना पड़े हाथ पेर जोड़ना पड़े चमा मांगना पड़े कुछ भी करना पड़े करना कुछ भी करना पड़े करना क्यों करना कि मेरे लिए वो चीज आवश्यक है कि घर मां रूट जाए गुरु रूट जाए तुमको जो प्रयास करणा पढ़े सब करूं कि वह आवश्यक है आपकी जीवन के अणिवार आवश्यक है कोई रूट जाए फरक नहीं पढ़ता है अगर गुद। जगे बहुत फर्क पढ़ता है। उन्नति से आवनति होंने में देर नहीं लगेज तो आपकी लाइफ में बहुत साई लोग आपसे अंटरेक्शन होते हो गए मिलते होंगे बाते अट्रेक्शन का डारेक्शन सही रखना यह एकनॉमिक्स की बात करो मैं आपसे अर्थसास्त्र की बात कर रहा हूँ कोई नया मॉडल आया फोन का तुरंट चेंज करो कोई नई डिजाइन आई जूल्टी की तुरंट चेंज करो कोई अगर नई गाड़ी आई है वाजार में तुरंट चेंज करो कोई नया इंटीर आया है तुरंट चेंज करो क्यों करें अर्थसास्त्र कहता है नहीं करना अर्थसास्त्र कहता है बिलकुल नहीं करना आवश्यक चीजों को ही जोड़ना अनावश्यक चीजों को मत जोड़ना कम लोग हो अच्छे लोग हो चुनिंदा लोग को जोड़ना अक्सर लोग followers बढ़ाने के चक्कर में हर कुछ भर लेते हैं एक अच्छा builder जो ये colonies और नाइस करते हैं या जो अच्छी school वाले होते हैं इक बशस को भरते नहीं एक अच्छा ignizer होता है जो हर किसी को नहीं भरता कि तुम भी लेो plot तुम भी ले लो plot जिसको plot sales करना उसकी बात नहीं करा ह। जिसको घर बना करके बेचना उसकी बात करणा ह। वो महाजन लोगों को स्थान देते हर किसी को स्थान नहीं देते जैसे जब कोई teachers या स्कूल में कोई बच्चों को अपउइंट करते तो हर बच्चे को अपउइंट नहीं किया जाता किस बच्चों को अपउइंट करना चाहिए बच्चा तो पढ़नी आया उसके पास बुद्धी तो होगी नहीं बच्चा पढ़नी आया उसके पास बुद्धी नहीं यह बात मानता हूँ लेकिन बच्चे में एडिकेट्स होना चाहिए कैसे उठना है कैसे बैठना है कैसे वारता लाब करना है किसको ignore करना और कैसे ignore करने यह जो एडिकेट्स होते हैं यही एडिकेट्स आपके काम आएंगे तो अपनी बात पर अपना आते हैं अनावश्रक चीज़े ना जोने महीलाओं के अंदर यह बहुत अच्छा गोन है अनावश्रक चीज़ों को जोनने का कभी आप देखने जब आपका घर बन जाए किसी घर नया बनाओ एक बार उसकी छट पर होकर क्या ना आपको मालूम चल टाइल्स के टुकड़े मिलेंगे कुछ स्टील की फ्रेमिंग्स मिलेगी सब एक तरफ एक रखा मिलेगा एक खटा मिलेगा उसमें जीवत पन हो जाएंगे दो चार बार पानी गिर जाएगा जंग लग जाएगा फिर उसको कवाड़ी को दिया जाएगा एक लेबर बुलव और जेख एक विडोस ने भी एक इटा दी हटा बरावर होगया समझें मेरी इस बात को समझें आज के दोडर में लोग चीजह कर रहे हैं लोग एखटे कर रहे हैं अच्छी चीजह और अच्छी लोग एखटा नहीं कर रहे हैं यह फेस्बॉक आ गया इस्स्टाग्राम कोई कहीं भी कुछ भी कह देता है और सौ लोगों की बीच में कहा जाता है उस पर विश्वास कर लेते हैं दस के वो सौ हो जाते हैं पता नहीं चलता है क्यों अपने इस चीज को समझें ये जो अर्थसास तरह है वो जो पैसे से जोड़ता है ये जो आपके लिए नीती का अर्थसास तरह है वो कह रहा है कि आप अपने आपको लोगों से भी जोड़े तो कैसे लोगों से जोड़े जो आपकी लाइफ के लिए हेल्टफुल हो आवश्यक हो वैसे ही लोगों को जोड़े उम्र का यहाँ तकाज़ा नहीं है यहां बात उसके व्यवार की उसके एडिकेट्स की उसके जीवन जीने की शैली की है आज कॉलेज्जिस में जाइए आप स्कूल्स में जाइए क्या हो रहा है सिर्फ कुछ दिन का अट्रेक्शन direction बिगड़ता है और फिर जीवन का direction बिगड़ जाता है मैंने कुछ दिन पहले कहा था अज फिर एक थोटी सी बात आपको hint करता हूँ गलत विक्ति से अगर संबंद बना लिया है जीवन पर नहीं सुधार पाओगे क्योंकि वो जिन्दगी पर आपको सारें परिशान करने के जिन्दगी भर परिशान करेगा इसलिए attraction का direction जो विक्ति जो वस्तू आपको जाजा दिन तक परिशान करे उसको छोड़ दो जो विक्ति और वस्तू आपको परिशान रगए आपका सही उक करे उसको जोड़ दो और अगर आपने जोड़ा नहीं है तो आप खुद से तूट जाओगे ध्यान रखना इसलिए अपेक्षा सही की हो तो थान होगा अपेक्षा सही की हो तो थान होगा और उपेक्षा सही की हो तो पतन होगा आप बुरा इतियास उठाके देख लिजे के रामायन का महा भारत का राम ने सही की अपिक्षा रखी थी और रावण गलत की अपिक्षा रखी थी अगर रावन गलत की अपिक्षा नहीं करता तो आज रावन का नाम भी महापुर्सों में लिखा जाए रावन इतना अच्छा विक्ति था कि आप से भोल नहीं सकता हूं वो सीधा को उठाके ले गया, तिन सीधा को इसफर्स नहीं किया, आज, आज के जो रावान वो उठाती नहीं, इसफर्स कर लेते हैं, वो रावान जाद अच्छा था, उसकी भाव खराब तो उसके नजर खराब नहीं थी, आज के लोगों के भाव भी खराब हैं, और आज के आप भी खुद को बदले, जो दौर बदल रहा है, आप भी उसमें खुद को बदले, अगर कोई विक्ति आपके लिए उपयोगी ना हो, तो छोड़ने में देर न लगाए, एक मिनिट भी मत लगा ना छोड़ने में, रावन ने अनुपयोगी को उपयोगी माना, एक अन्य भिन्य रामाण में एक बात लिखी मिली कि जब रावन सीता का हरण करके लाया और जब वो हरण करके लाया तो उसके घर में चक्रत ने प्रकट हुआ तो सबसे कहता है विभीचन से, कुम्ब करण से, मंदो दरी से तुम लोग तो कहरते कि सीता मेरे लिहानी कारक है विश्का, पिंड है, देखो उसकी चरण पढ़ते ही मंदो दरी की चरणों से क्या हुआ सीता की चरण पढ़ते ही मुझे चक्रत ने की प्राप्ती हुई मैं तरिखंडादी पती हो चुका हूँ लेकिन रावन का पता नहीं था कि वो जो सीता की चरण पढ़े हैं और चक्र प्रकट हुआ है वो उसकी विनाश का करान बना था रावन जिसे काम नहीं करना जो सही हो उसकी कभी उपेक्षा मत करना और जो सही ना हो उसकी कभी उपेक्षा मत करना अगर आपने आपेक्षा कर ली पुन्य आपकी पेक्षा कर देगा कितना समझाया रावण को लोगों ने माना क्या दुरे दुन को समझाया कितना समझाया वो माना क्या नहीं माना अब नहीं माना तो भुगत रहे आज भी लोग उसका नाव अच्छे से ही लेते कोई अपने बच्चों का नाम रखते ही नहीं है और राम किल तो कितने साम आतम राम, सिया राम, उमा राम, दुनिया बर के रामों के रामों के रामों के रामों बहुत सा है लोगों ने राम अपने नाम जोड़ लिया लोगों ने क्योंकि वो विक्ति जो था उसने अपने जीवन उपयो माना अब नहीं माना तो झेलो अब भुक्तो अब हो परिशान यह आपके जीवन के लिए बहुत महत्पून लेसन है अर्थसास्त्र नीती के द्वारा अर्थसास्त्र विक्ती और वस्तू जो प्योगी ना हो उसको छोड़ने में देर ना लगाएं और विक्ती वस्तू उप् रामाण चोड़ने में लगाएंगा काई लिखा जाएगा राम मी में लिखा नहीं जाए एक सीता को अगर रामाण चोड़ देता बढ़ियां सोने के लंका में राजी करता और चला जाता यदभी जबी प्रती नारायन था उसको नरक निश्चित था लेकिन कम से कम बधनाम होकर तो नरक नहीं जाता कम से कम बधनाम होकर तो नरक नहीं जाता लेकिन कलती कर बैठा नरक का नरक चला गया और बदनाम अलग हो गया बंचम काल आ गया लेकिन आज भी लोग उसको चला रहे हैं अर्थसास्त्र ये नीती समझना इन शौर्ट आप इस नीती को समझो तो आवश्यक को जोड़े अनावश्यक को छोड़े और जीवन को एक नई दिशा से जोड़े आवश्यक को जोड़े भोजन भी हो तो आवश्यक को जोड़े आज देखो आप फूट की अगर बात करते लोग तो कैसे भोजन के पती लालाइद रहते हैं कुछ भी काले तैयार है इंदोर की बात बताता हूँ इसके बाद रात को दो बजे तीन बजे जिसको जो मिलता है बच्चा वो खाता है आदा कच्चा हो पका हो अभी मा की खावर आई थी उस दिन पहले कि मेरे बेटे को बचा लीजे गुरुजी मैंने का मैं कैसे बचा लूँ क्या हो गया वो इतना फास फूड खाता था इतना फास फूड खाता था यूपी की बात है जेन बच्चा उसकी आते इतनी उलजगे कि पूरी आते निकालना पड़ी है अब उसकी बाड़ी में इंटेस्टाइन नाम की कोई चीज नहीं बची है तो वो भोजन जो लिखाता है वो जाता कहा है डॉक्टर ने वो इस टमक से बाहर एक ठेला लटका के रखा है यहां से घड़ा करके वो खाता है तुरंत महल बनके निकलता है 60 किलो का बच्चा आज 6 फिट की हाइट का 32 किलो का है सिर्फ 32 किलो का है 32 केजी और डॉक्टर ने कहा है अगर इसका वजन नहीं बढ़ेगा तो यह नहीं बचेगा क्योंकि उसने अनावस्टर चीज़े जोड ली ना उस समय तो आप गलती करते हो और ध्यान देते हैं और फिर तुम्हारे कारण पूरे घर को पश्टाना पड़ता है उपयोगी लोग और उपयोगी चीज़े बस इनको ही जोड़ना ये मत करना अपने दिमाग से मत चलना कि कर लेते हैं अपने मंद से कुछ काम जिन्दगी बर पश्टावा रहेगा और तुम्हारे कारण तुम्हारे पूरे घर को पश्टावा रहेगा बचें बचा करके चलें अच्छे लोगों को जोड़ें और अच्छे चीज़ों को जोड़ें आवश्यक को जोड़ें अनावश्यक को छोड़ें अपनी जिन्दगी को दई नई दिशा में नई मोरों से जोड़ें किसी ने भोला आपसे कि cops ले लो अहां ले-ले ते ने बहुत बढ़ी हम आस से देने हैं और तुमने शे कि Тут बात्र charts ले लिए ले लिए अ कंपणि यूं से यूं गई तुम जीरो ओगए अब तुम से लड़ने चाहरे हो भज्या किया कुछ बचते नहीं अब company किया करेंगी गल्ति तुम्हारी है है गलती तो तुम्हारी है न अल्टीमेटलिक हो कि आप नहीं तो उस बारे में विचार नहीं किया था आप लोग मेरी इस बात पर कम से कम गौर करें आवश्यक को जोड़ें और अनवश्यक को छोड़ें अगर यह नहीं कर पाए तो जीवन पूरा आपका उपयोग रहत हो जाएगा चाए वस्तर हो चाए भावना हो चाए लोग हो चाए कोई भी चीज़ें हो जो आपके लिए उपयोगी हो वोही आपके पास हो वोही आपके साथ हो क्योंकि नीतिकार कहते हैं कि गल्ती एक बार होती है गल्ती एक बार होती है और पस्तावा जिंदगी पर और कुछ गल्तियों का पस्तावा जिंदगी पर होता है और वो अकले जन्म तक भी वो गल्ती आपको वैसी दुख दे के जाएगी थोड़ा जाग जाएं अगर एक बार जाग जाएंगे तो हमीशा के लिए आपके लाव रहेगा इस चीज़ को समझना अपेक्षा और उपेक्षा किसकी अपेक्षा करना है किसकी उपेक्षा करना है ऐसे अपने अंदर नीती का अर्थजास जोड़के रखना शेश आगे दिखेंगे पगवान मावीर जोमीगी नीती क्लास